हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप आ, बात करेंगे ओवरऑल मार्केट के बारे में। जिस तरीके से मार्केट की सिचुएशन आप अब फिलहाल देख रहे हैं वो तो ठीक ही है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप देखो आज, तो आज अगर आप देखोगे ना तो भारत सरकार की तरफ से एक इम्पॉर्टेंट फैसला जो है लिया गया है। एंड जिस तरीके का फैसला लिया गया है उसके चलते आप मान के चलो कि आने वाले जो दिन है, या फिर मैं सोमवार ही बोलूँगा, आने वाले दिन का मतलब ये नहीं है कि कोई बहुत लंबे समय बाद की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं मंडे की ही बात कर रहा हूँ। बेसिकली मंडे को आप देखेंगे कुछ पर्टिकुलर काउंटर्स में इस फैसले का जो है असर वो आपको अच्छा खासा पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन अब बात निकल कर आती है कि आखिरकार कौन कौन से वो तो शेयर्स हैं जिनमें इन चीज़ों का असर पड़ता हुआ दिखाई देगा। तो चलो मैं आपको लेकर चलता हूं, सबसे पहले उस रिपोर्ट पर लेकर चलता हूं, उसके बाद हम बाकी की चीज़ें देखेंगे। ये देखो आपके सामने मैंने एक खबर रख दी है, CCS approve launch of 52 spice, spy satellites for 27,000 crore to boost space surveillance. तो यहाँ अगर आप देखोगे सीसीएस मतलब कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, मतलब जो सिक्योरिटी के काम को देखती है बेसिकली, और जो उनकी कैबिनेट कमेटी होती है वो अगर आप देखो तो उन्होंने एक मंजूरी दी है पर्टिकुलरली एक प्रोजेक्ट सत्ताईस हजार करोड़ का एक प्रोजेक्ट है, आप ये मान के चल सकते हैं। और इस प्रोजेक्ट को जो है मंजूरी मिल चुकी है सीसीएस की तरफ से। ये किस बात की मंजूरी मिली है? ये लगभग लगभग बावन स्पाई सैटेलाइट को लॉन्च करने की जो है मंजूरी यहाँ पर मिलती हुई देखने को मिली है। एंड बावन स्पाई सैटेलाइट अगर लॉन्च होंगे तो इससे ना क्या होगा कि स्पेस सिक्योरिटीज के क्षेत्र में भारत जो है आपको अच्छा करता हुआ दिखाई देगा। ये बात यहाँ पर निकल कर आ रही है। एंड अगर ऐसा होता है तो श्योरली इसका जो फर्क है वो तो पड़ेगा ही पड़ेगा। लेकिन बात निकल कर आती है कि ऐसा नहीं, जब इस तरीके की कोई चीज़ें लॉन्च होती हैं तो होता क्या है कि पर्टिकुलर कंपनी होती हैं हर एक चीज़ के लिए। इस फील्ड में भी अगर आप देखोगे तो कुछ कंपनीज आपको दिखाई तो देती हैं जो इस फील्ड में पर्टिकुलरली काम कर रही हैं, और इस फील्ड में काम करने वाली कंपनी कंपनीज के लिए ये प्रोजेक्ट जो है अच्छे खासा फायदेमंद हो सकता है। ये तो आप बात मान के चल सकते हैं। और एक आध नहीं, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं इस पर्टिकुलर सेक्टर में जिन पर इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। अब बात ये निकल कर आती है कि आखिरकार कौन कौन सी वो कंपनीज होंगी, देखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप देखो तो यहाँ भी आप क्लियरली देख पा रहे हो, देखो यहाँ पर क्या लिखा है, the India's land on the sea border at the time of country is facing security concern on the western border of Pakistan and northern border of China and increase sea surveillance by Chinese spy vessel and submarine in the Indian Ocean region. तो स्पेस से निगरानी रखने का आ, काम जो है इन सैटेलाइट्स के जरिए किया जाने वाला है, और इसीलिए ये सैटेलाइट जो है लॉन्च करी जाएँगी। तो अब चलो, अब हम चलते हैं शेयर्स पर कि आखिरकार वो कौन कौन से तो शेयर्स होंगे जिनका मतलब फ़र्क पड़ता हुआ जिन पर दिखाई देगा। तो चलो देखते हैं कि करके। तो सबसे पहले तो दोस्तों निकल कर आता है लार्सन एंड टूब्रो। देखो मैं आपको बताऊँ क्लियरली कि एल के बारे में लोगों को बस इतना ही अंदाज़ा है कि ये एक इंफ्रा कंपनी है और इससे ज़्यादा लोगों को, बहुत ही कम लोगों को अंदाज़ा है। लेकिन अगर आप एक फील्ड देखोगे ना, स्पेस स्पेस फील्ड में अगर आप देखोगे तो एल अच्छी खासी इस फील्ड में काम करती हुई देखने को मिलती है। भले ही लोगों को इस बात का अंदाजा हो ना हो, लेकिन एल जो है इस फील्ड में अच्छा खासा काम कर रही है और लगातार अपने आप को ग्रो भी करती हुई दिखाई दे रही है। आप ये भी बात मान के चलो, तो इसलिए एल पर तो इसका सबसे ज्यादा असर पड़ेगा, क्योंकि पहले भी आ, स्पेस रिलेटेड जितनी भी चीजें आपने देखी, जितने भी ऑर्डर्स देखे, उसमें एल को अच्छे खासे Order मिलते हुए देखने को मिले हैं। तो इसलिए मुझे लगता है कि इस पर्टिकुलर जो खबर निकल कर आई है ना, इसका भी जो फर्क है एल पर अच्छा खासा आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इसलिए मेरे ख्याल से आपको एल पर भी नजर रखनी चाहिए। एंड मंडे को, अगर मंडे को भी अगर आप देखोगे तो मुझे लग रहा है कि आपको इस पर नज़र फिलहाल मेरे हिसाब से तो बनाकर रखनी चाहिए, क्योंकि मंडे को एक अच्छी तेजी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। इस बात के जो चांसेस हैं वो भी मुझे पूरे पूरे नजर आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन बात सिर्फ एल तक नहीं है, ऐसा नहीं कि सिर्फ इकलौती एल है, इसमें बहुत सारी और भी कंपनीज हो सकती हैं, जैसे स्पेस एंड डिफेंस क्षेत्र में एच एक अच्छा खासा नाम आपको देखने को मिलता है। जब भी अब इसका भी जो काम है बेसिकली है तो डिफेंस के लिए ही, एंड डिफेंस में मैन्युफैक्चरिंग अगर आप देखोगे ना, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग अगर, अगर हम बात करें तो कुछ प्रोमिनेंट प्लेयर आपको देखने को मिलते हैं इसमें। एंड उसमें अगर आप देखो तो एच एक अच्छा खासा नाम आपको दिखाई देता है अगर हम डिफेंस के क्षेत्र में मैन्युफैक्चरिंग देखें, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग ही है, सैटेलाइट भी बनती है तो ऐसा थोड़ी बन जाता है कि मतलब प्रॉपर जनरेट करना पड़ता है, प्रॉपर मैन्युफैक्चर करनी पड़ती है ना चीज़ें। तो आपको जो है यहाँ पर ध्यान देने की मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो जाती है। और एच वैसे भी पिछले कुछ दिनों में गिरा भी है ठीक ठाक, एंड अगर आप यहाँ से मार्केट सही होता है तो एच में भी एक तेजी के चांसेस बन सकते हैं। अभी रिसेंटली क्या हुआ था, इसी सीसीएस कमेटी ने एक डिफेंस का अस्सी हजार करोड़ का भी Order पास किया था। उसका भी फायदा अगर आप देखोगे तो डिफेंस क्षेत्र में या फिर मैं बोलूँ इस पर्टिकुलर काउंटर को देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल आप ये मान के चलो फिलहाल की जो सिचुएशन आपको देखने को मिल रही है वो मुझे ऐसा लगता है कि डिफेंस वाले शेयर्स भले ही अच्छे खासे नीचे तो आ ही गए हैं, लेकिन फिर भी डिफेंस शेयर्स पर नज़र रखी जानी चाहिए, क्योंकि इन शेयर्स को आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कब चलना स्टार्ट हो जाए, कितनी तेज़ी से ये, ये दोबारा से चलना स्टार्ट हो जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता इन शेयर्स को दोबारा पहुंचने में, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं आपको लेकर चलूँ तो भारत फोर्ज, ये भी एक कंपनी है जो इस सेक्टर में अच्छा खासा करती हुई देखने को मिल रही है। और भी अभी मैं आपको आगे एक दो कंपनी और दिखाने वाला हूँ, लेकिन भारत फोर्ज पर नज़र रखी जानी चाहिए। हालांकि अगर हम देखें तो 73 के पी मल्टीपल पर ये कंपनी जो है आपको ट्रेड करती हुई देखने को मिल रही है। तो मैं ये तो नहीं कहूँगा फिलहाल कि ये कोई बहुत ज़्यादा सस्ते लेवल पर है, नहीं सस्ता तो नहीं है, श्योरली नहीं है, लेकिन इतना है कि ये कंपनी पर्टिकुलरली आपको अच्छी खासी देखने को मिल रही है, इसलिए यहाँ पर जो है आपको नज़र तो मेरे हिसाब से बनाकर रखनी चाहिए। एंड अगर इन चीज़ों का, इन खबरों का फ़र्क पड़ा तो ये इस पर भी पड़ सकता है, लेकिन एक स्पेस रिलेटेड कंपनी बनाई हुई है साइंटिस्टों के द्वारा, तो इस पर तो श्योरली नज़र आप रख सकते हैं। एमटार, इसके जो प्रमोटर्स हैं ना, वो प्रॉपरली साइंटिस्ट ही हैं, सभी रिटायर्ड साइंटिस्ट हैं इसके जितने भी प्रमोटर हैं। तो आपको यहाँ भी नज़र मेरे हिसाब से रखनी चाहिए, क्योंकि ये शेयर भी अच्छा कर सकता है। लेकिन हाँ, यहाँ पर दिक्कतें भी आ, आ, बहुत सारी हैं। 99 के पी मल्टीपल पर है, महंगा तो दिखाई देता ही है। एक नहीं, बहुत सारी दिक्कतें यहाँ भी रहती हैं, क्योंकि इसने प्रॉफिट के हिसाब से अगर हम देखें तो अच्छा नहीं कर पाया ये। अगर ये प्रॉफिट अच्छा कर रहा होता तो सिचुएशन अलग होती, लेकिन इसने प्रॉफिट अच्छी नहीं करी, ये डेफिनेटली मुझे लगता है थोड़ी सी दिक्कत भरी चीज़ यहाँ पर हो गई। ठीक है, तो चलो ये बात हो गई, हमने काफ़ी सारे शेयर जो हैं डिस्कस कर लिए हैं। उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद भी आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, जाते जाते बेल आइकन दबाना, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। एंड दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पर्पज से है, तो इसे किसी भी तरीके की बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन के तौर पर बिल्कुल भी ना देखें। Thank you.